देखिए बिल्कुल सही पहल है, बिल्कुल सही कदम है, क्योंकि हर व्यक्तनी का देश में पहचार पुरोडी है, जहें वो कोई भी काम करें, पान का दुकान लगाए, चाई का दुकान लगाए, छेला का दुकान लगाए, अंडा बेचे, सागीर का पंचर बना है, सब के लि पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशियाना जारी है पक्ष और विपक्ष इस पर प्रतिकिर्या देते नजर आए इसे के साथ बिहार सरकार में मंत्री नीरज बबलू से जब पत्रकारों ने सवाल किया कि नेम प्लेट को लेकर आप क्या करना चाह रहे हैं तो इस पर उन्होंने कहा कि यदि नेम प्लेट पर आदेश जा सबके पास होता है उसी परकार से दुकान पर नेम प्लेट भी होना चाहिए और क्या कुछ कहते नजर आए इस मुद्दे पर नीरज बबलू पहले आप इनका बयान सुनें आप आयल डूबर सबचि और अपरचारित होना चाहिए नहीं तो बहुत गुत-थिज़ एय abgeलेस के लिए नहीं फूरे देश-में इसंका परलोना चाहिए और देश में अर रहे मंत्री निरज बबलू का कहना था कि जो योगी सरकार इस मुद्धे पर फर्मान जारी किया है ये सही है और ये पूरे भारत में लाग होना में चाहिए जब पत्रकारों ने सवाल किया कि क्या बिहार में भी कावर यात्राओं के रास्ते में जो दुकाने हैं उस पर भी नेम प्लेट लगना चाहिए तो बोले बिलकुल लगना चाहिए क्योंकि नेम प्लेट से पता चलता है कि आपकी पहचान क्या है क्योंकि घुस पैठी ये भारत में आते रहते हैं और भारत के सुरक्षा के दृष्टिकोन से ये बहुत ही महत्पूर्ण कदम है और ये बहुत अच्छी बात है पुरे भारत में लागू होना चाहिए बिहार के साथ साथ जारखंड में भी लागू होना चाहिए इस प्रकार से निरज बबलो का कहना था तो फिलाल इस खबर में बस इतना ही आगे के तमाम खबरों के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो को लाइक करे शेयर करे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद